हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं doctor Kumar education clinic. I am post doctorate in clinical medicine and the metabolic science and I am carrying the 20 year experience as a clinical physician and the last two decade से मैं साउथ दिल्ली छतरपुर में as a clinical physician practice कर रहा हूँ। तो आज हम बात करेंगे कि पुरुषों में जो पेशाब की नली का जो सिकुड़ना है, जो पुरुषों में एक उम्र के बाद जो पेशाब करते हुए प्रॉब्लम्स होती है या जो इरेक्शन में प्रॉब्लम्स होती हैं या जो सेक्सुअल प्रॉब्लम्स आते हैं, आखिर उसके पीछे प्रॉब्लम क्या है, उसका इलाज क्या है, उसको कैसे समझे जाएं। देखो, जैसे महिलाओं में मेनोपोज होता है वैसे ही पुरुषों के अंदर भी एंड्रोपोज होता है। यानी इसका मतलब ये है कि कोई भी औरत 38 के बाद उसका एजिंग प्रोसेस शुरू हो जाता है, जैसे वैसे ही किसी इंसान का अर्ली यानी 42 के बाद भी एजिंग प्रोसेस शुरू हो सकता है। इसका मतलब ये होता है दूसरे शब्दों में कि कोई भी महिला 38 के बाद उसकी जो आ, महिला वाली जो एबिलिटी है वो डिटोरेट कर सकती है, यानी कि जो उसके फीमेल हार्मोन्स हैं उसका सिक्रीशन कम होना स्टार्ट हो जाता है, मेटाबॉलिक रेट बदल जाता है। यानी इसको दूसरे शब्दों में समझें तो हमारी एजिंग यानी बुढ़ापा शुरू हो जाता है और हमारी जो फिज़िकल, मेंटल, सेक्सुअल जो स्ट्रेंथ होती है उसका 10 से 20 परसेंट डिक्लाइन ये 38 के बाद और 42 के बाद देखा जा सकता है। लेकिन कुछ लोगों में due to the some health condition underlying reason fifty percent तक भी सेक्सुअल पावर का ड्रॉप होना, मानसिक शारीरिक फिजिकल जो स्ट्रेंथ है उसका ड्रॉप होना, ये देखा जा सकता है। तो अब आज हम ये जान लेते हैं कि आखिर ये समस्या क्या है और ये क्यों होता है, इसको कैसे हम डील करें। देखो, सबसे पहली बात है कि जो औरत या आदमी एक्सरसाइज बिल्कुल नहीं करते तो उन लोगों में prostate gland हो या फिर आ, आपने देखा होगा कि वेजाइना का ढीला होना हो या फिर एनस मसल्स का ढीला होना हो या फिर कुछ लिकिंग की जो प्रॉब्लम्स है, पेशाब ड्रॉप ड्रॉप आने की प्रॉब्लम, पेशाब का प्रेशर कम होना हो या फिर पेनिस का श्रिंक होना हो या उसकी स्ट्रेंथ कम होना हो, ये सारी चीज़ें देखी जाती हैं। तो इसके पहले आ, आ, के पीछे सबसे बड़ा कारण है कि किसी भी व्यायाम का नहीं करना। यानी कि आप एजिंग पे हैं तो आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि और कुछ ना कर पाएँ तो कम से कम आप वॉकिंग करें, स्ट्रेचिंग करें और मूवमेंट एक्सरसाइज करें, यानी अपने को फिज़िकली एक्टिव रखें। दूसरा है कि आपकी स्लीप के दौरान डिस्टर्बेंस, यदि आपकी क्वालिटी ऑफ स्लीप नहीं आप ले रहे हैं, सात से आठ घंटे की आपको नींद नहीं है, तब भी आपके हार्मोन्स, एंजाइम, विटामिन्स और जो आपका सिक्रीशन होता है हार्मोन्स का, उस पर डायरेक्टली फ़र्क पड़ता है और आपका जो फिजियोलॉजिकल प्रोसेस है वो भी डिक्लाइन करता है।
दूसरी बात आती है कि बहुत सारे लोग due to the some reason blood pressure की दवाइयाँ, डायबिटीज़ की दवाइयाँ, कोलेस्ट्रॉल वाली दवाइयाँ या फिर कोई सेक्सुअल स्ट्रेंथ को स्टिमुलेट करने वाली कुछ medicine, Viagra type of medicine या पेन किलर या स्टीरॉइड जो लोग लेते हैं, उनको भी ये सब समस्याएं होती हैं। तो इस तरह की दवाइयाँ सेलेक्टिव मेडिसिन ही लें, डॉक्टर से प्रिस्क्राइब मेडिसिन ही लें। अननेसेसरी इस तरह की मल्टीविटामिन्स, पेन किलर, स्टीरॉइड या वियाग्रा आप टाइप ऑफ द मेडिसिन से बचें, इससे बहुत बड़े नुकसान होते हैं। उसके बाद आता है स्मोकिंग। स्मोकिंग और अल्कोहल से न केवल आपका स्पर्म डिक्लाइन करता है, टेस्टोस्टेरोन डिक्लाइन करता है, सेक्सुअल पावर डिक्लाइन करती है, बल्कि इरेक्टाइल डिसफंक्शन और प्री मैच्योर इजैकुलेशन का खतरा भी आपके साथ जुड़ जाता है। जो लोग बहुत ज़्यादा कार्ब्स लेते हैं यानी मीठा खाते हैं या रिफाइंड यानी चीनी या फिर रिफाइंड यानी तला भुना खाते हैं, उनको भी ये रिस्क बढ़ जाता है। तो ये सब आपको लिमिटेड करना है या फिर बंद करना है। आउटसाइड फूड या पैक्ड फूड बंद करें। लेक ऑफ विटामिन्स भी इसके पीछे कुछ कारण है। कुछ रेगुलेटेड विटामिन्स हैं हमारी बॉडी में, आ, कुछ मिनरल्स हैं जिसके कारण हमारा यूरिन, हमारा स्पर्म, हमारा टेस्टोस्टेरोन रेगुलेट होता है। तो आ, उसमें विटामिन डी और बी ट्वेल्व प्लस जिंक ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इसके साथ साथ है कुछ हार्मोनल डेफिशिएंसी। हार्मोनल डेफिशिएंसी से मेरा मतलब है कि जैसे टेस्टोस्टेरोन या एस्ट्रोजन का कम होना या फिर किसी को थायराइड यानी हाइपोथायराइडिज्म या हाइपरथायराइडिज्म का आना, ये एक सबसे बड़ा कारण है। तो आप इन सब चीज़ों पे फोकस करिए, इनको इम्प्रूव करिए। इसको डील करने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप अपने खाने में लिक्विड इंटेक बढ़ाएं, फाइबर इंटेक बढ़ाएं, कार्ब्स कम करें, अच्छी क्वालिटी का प्रोटीन लें, खाना टाइम पे खाएं प्रॉपरली, प्रॉपर नींद लें, वॉक करें और स्मोकिंग, अल्कोहल और मेडिसिन ये सब स्टॉप कर दें, तो आप नेचुरली इन प्रॉब्लम्स से बच सकते हैं और ठीक हो सकते हैं। लेकिन फिर भी कोई सिम्टम्स या प्रॉब्लम आपको बनी रहती है तो फिर आप डॉक्टर से कंसल्ट करें। थैंक यू वेरी मच और टेक केयर योरसेल्फ।